जय माता दी। आज मैं आप लोग के साथ नवमी के दिन व्रत कैसे की हूँ, कैसे कन्या को खिलाई हूँ और लास्ट वीडियो में बताई थी कि matarani मेरी हर साल कुछ ना कुछ परीक्षा लेती हैं और <laughs> इस बार भी ले ही ली और पास होने की कोशिश की हूँ। बहुत तकलीफ़ हुआ। जैसे कि लास्ट वीडियो में बताई थी कि मैं अष्टमी के दिन बाथरूम में गिर गई थी और matarani कृपा कहिए कि जितनी बुरी तरह से मैं गिरी थी, हाथ में तो बहुत चोट आई है, फ्रैक्चर हुआ है कि हाथ में और ज़्यादा प्रॉब्लम है, वो तो देखिए मैं दशहरा के बाद ही आ, मन में सोची हूँ डॉक्टर के पास जाऊँगी। अभी बहुत दर्द हो रहा है, पेन हो रहा है और मैं किसी तरह इस तरीके से मतलब पाठ भी पूरा की हूँ, जबकि हस्बैंड कर लिए थे, लेकिन मैं अष्टमी के दिन भी जब चोट लगा था तब भी मैंने शाम में किया था और आज सुबह भी कर ली हूँ। और उसके बाद आरती सब कुछ करके, जैसे कि मैं आप लोग को पहले भी बताई थी कि आ, मतलब मैं जब पानी का व्रत रखी या सिर्फ नींबू पानी का व्रत रखती थी तो मेरी हालत बहुत ज़्यादा ख़राब होती थी। फिर भी मैं एक डेढ़ बजे रात में उठ के प्रसाद ज़रूर बनाती थी। लेकिन इस बार matarani ने बहुत ज़्यादा चैलेंज दे दिया और मैं लाइफ में बहुत चैलेंज एक्सेप्ट करती हूँ, चाहे इंसान दे चाहे भगवान दे, जहाँ तक मेरे से हो सकता है मैं उसे दिल से एक्सेप्ट करती हूँ। और मुझे पता था matarani मेरे साथ इतना बुरा नहीं करेंगे, परीक्षा ले रही हैं, ये मुझे पता है कि मैं कैसे पूजा को पूरा अच्छे से विधि विधान से सही तरीके से कर पाऊँगी। और हाथ मतलब मेरे इतना पेन हो रहा है कि मैं थोड़ा सा भी सही बोलूँ, मेरी बेटी मुझे कपड़े पहनाई है, तैयार की है और सिंदूर अपने हाथ से लगाई, वो लगाना भी मुझे बहुत मुश्किल हो गया था। फिर भी जैसे जैसे मैं पूजा कर रही हूँ मेरा पेन पहले से थोड़ा ठीक हो रहा है। फिर भी मैं सोची हूँ दशहरा के बाद अगर इतना ही पेन होगा तो डॉक्टर को दिखाना तो ज़रूरी होगा कि अपने आप से इतना खिलवाड़ तो नहीं करना चाहिए। लेकिन मेरे साथ ये कई साल से मैं धीरे धीरे कई वीडियो लाऊंगी कि नवरात्रि के बाद मतलब मेरे साथ बहुत प्रॉब्लम होता है और मैं वो बहुत परीक्षा मेरी लेती हैं matarani और मैं देने की हमेशा कोशिश करती हूँ।
सारा कुछ करने की कोशिश की हूँ, बस प्रसाद इस बार नहीं बना पाई। संकल्प ली थी नवरात्रि में जब मैं स्टार्ट कर रही थी, कोई करने वाला नहीं था और मैं कब कंसीव कर लूँगी, कब मुझे एडमिट होना पड़ेगा, ये सब मन में चल रहा था। फिर भी मुझे मजबूरी में दुर्गा माता को घर में लाना, लाई थी और कन्या को भी खिलाई थी अचानक। तो उसी साल मैंने संकल्प लिया कि कंसीव करूँगी तो फिर तो मुझे अकेले ही करना पड़ेगा, संभालना पड़ेगा। तो फिर मैं उसी दिन सोची थी कि सब कुछ तो करूँगी लेकिन हलवा पूरी मेरे से नहीं बन पाएगा। तो मैं चावल का खीर पहली बार जब मैंने कन्या को खिलाया था उस साल मैंने चावल का खीर बना लिया था और matarani से मैंने बोला था कि कभी भी ऐसी परिस्थिति आएगी तो मैं खरे खरे किसी तरह चावल का खीर मैं बनाऊंगी या मेरे हस्बैंड बनाएंगे या मेरी बेटी है वो बनाएगी, लेकिन कुछ तो प्रसाद बनाऊंगी। लेकिन जब मैं पानी का व्रत, आप सोच के देखिए, जब मैं पानी का व्रत की थी तब भी मैं बहुत मुश्किल से प्रसाद बनाई थी। मतलब मैं शब्दों में बता नहीं सकती हूँ कि मैं कैसे कर पाई थी, सब matarani का कृपा था। लेकिन इस बार बहुत ज़्यादा परीक्षा ले ली और मेरे राइट हैंड में ही चोट लग गया। अगर लेफ़्ट में होता तो शायद मैं फिर भी बनाने की कोशिश करती, लेकिन कोई बात नहीं, चोट भी लगा था और दिमाग भी चला रही थी कि matarani का पूजा मैं सही से कैसे करूं, तो मैंने वही किया। आ, मेरी बेटी अपना खीर चढ़ाई, हस्बैंड भी काफ़ी काम किए और बीच में जाके एक दो बार हिला देती थी खीर। और खीर भी मैं इस तरीके से बनाती हूँ, पाँच लीटर कोशिश करती हूँ बनाने की, और कम से कम मुझे पाँच घंटे लग जाते हैं। बहुत स्लो, बिल्कुल बिल्कुल लाल कलर का मैं खीर बनाती हूँ और भोग भी लगाती हूँ, लोगों को भी खिलाती हूँ। तो उतनी देर में मेरा घर में जो भी पूजा होना था, कन्या को पूजा, हवन, धीरे धीरे बहुत स्लो पाठ पढ़ना जो भी है वो सारा कुछ मैं कोशिश की हूँ करने की। और बस इसलिए कि matarani मेरे पे बहुत कृपा करके रखी हुई हैं और मैं उनको इस तरीके से निराश करके अपने घर से नहीं भेजना चाह रही थी। मुझे पता है।
matarani नहीं होती तो शायद मेरे ऊपर कृपा नहीं होता, तो बहुत बड़ा ग्रह था। और मैं अपने हस्बैंड से भी बोली <laughs> कि आपका ग्रह मैं ले ली, क्योंकि डेली मेरे हस्बैंड जल्दी उठ के नहा के पूजा करते थे। अष्टमी के दिन पता नहीं मेरे मन में क्या आया कि पूजा मेरा आज और लंबा होगा और मैं थोड़ा सा जल्दी उठ के नहा लेती हूँ। और वो लोग अपना सफाई वफाई थोड़ा सा कर रहे थे, क्योंकि एक ही बाथरूम है तो बारी बारी ही जाना होता है। और सब कुछ ठीक था। और जितना बड़ा हादसा हो रहा था, जब तक मैं होश में थी मुझे लग रहा था, मेरे हस्बैंड भी बोले अगर सर फट जाता, मैं टाइल्स पे जितनी बुरी तरह से गिरी हूँ, मेरा पैर में फ्रैक्चर हो सकता था, बहुत कुछ उस दिन हो सकता था। और वीकनेस तो मुझे खैर पहले से ही थी, तो मतलब चक्कर, पैर से ब्लीडिंग आने लगा था, तो मुझे चक्कर भी, बाथरूम बंद था तो घुटन भी मुझे होने लगी थी। और जैसे मैंने बताया, मैं सूट पहनी थी, मैं बिना सलवार पहने आई ताकि हस्बैंड लोग को प्रॉब्लम ना हो। फिर मेरी जवान बेटी मुझे फिर अपना सलवार पहनाई, फिर दवाई ये लोग लगाए, पानी गरम सेक के दिए। और आप किसी तरह यकीन करेंगे, मैं अष्टमी का भी पूजा कर पाई, बस सुबह नहीं कर पाई, शाम में की, बिना पानी पिए। दवाई जिद पे थी कि matarani ही मुझे ठीक करेंगी, मैं बिना पानी पिए मैं अष्टमी का पहले पूजा की विधि विधान से, उसके बाद मैं फल खा के दवाई ली, व्रत फिर भी नहीं खोली। ये सब श्रद्धा भाव है और matarani की कृपा।